जय हिंद फ्रेंड्स, आज की वीडियो में दोस्तों हम आप सबके लिए लाए हैं महत्वपूर्ण jivan parichay और रचनाएं, जो दोस्तों तुलसीदास जी का है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यह दोस्तों आपके बोर्ड एग्जाम में दोस्तों हर साल छपता है, यानी दोस्तों हिंदी के पेपर में यह दोस्तों ना आए ऐसा हो नहीं सकता। यानी दोस्तों आप सब यदि इस वीडियो को पूरा वॉच कर लेते हो तो बिल्कुल पहला नंबर तो तुलसीदास जी के बारे में पूरा जान जाओगे, दूसरा नंबर दोस्तों आपको पूरा रट जाएगा, तीसरा नंबर दोस्तों आपको पांच नंबर बिल्कुल पक्का पक्का हो जाएगा। समझ पा रहे हो? तो आइए दोस्तों हम लोग बस यही करते हैं, सबसे पहले इसको अच्छे से पढ़ते हैं। दोस्तों याद कराने की गारंटी हमारी है, आपको याद हो जाएगी बिल्कुल अच्छे से। जिस तरह से दोस्तों हम बताएंगे बस उसी तरह से आप सब बस एक से दो बार और पढ़ लीजिएगा बस, ठीक है दोस्तों। और हाँ दोस्तों, आप सब चैनल पे नए होंगे तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और दोस्तों एक बड़ा सा लाइक देके अपना प्यार जरूर दिखाइएगा, जिससे दोस्तों हम मोटिवेट होते हैं, ठीक है। तो आइए दोस्तों आपको बता दें इसके पीडीएफ के लिए, यदि दोस्तों इसका पीडीएफ चाहते हो तो हमारा टेलीग्राम है दोस्तों, पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ज्वाइन कर ले दोस्तों। examroad, examroad दोस्तों कोई भी नाम आप सर्च कर सकते हो दोस्तों, सबसे ऊपर आपका अपना examroad का दोस्तों टेलीग्राम ग्रुप आ जाएगा, उसको ज्वाइन करिए दोस्तों। वहां से आप बिल्कुल हर एक वीडियो का दोस्तों पीडीएफ बिल्कुल फ्री में आप लोग पाइए दोस्तों। examroad कोई चार्ज नहीं लेता है, आप हमारे छोटे भाई बंधु हैं, बिल्कुल आप सब टेंशन फ्री होकर अच्छे से वहां से पढ़िए पीडीएफ डाउनलोड करके। तो आइए दोस्तों हम लोग देर ना करते हुए शुरू करते हैं अपना पहला जो पड़ाव है दोस्तों, goswami tulsidas जी के jivan parichay के बारे में जानेंगे। उसके बाद दोस्तों हम जानेंगे रचनाएं इनका, ठीक है, महत्वपूर्ण रचनाएं। दोस्तों शुरू करते हैं हम लोग अच्छे से यहाँ पे देखते हैं। goswami tulsidas जी का जन्म सन 1532 ईस्वी संवत 1589, ठीक है। आपको बता दें कि बांदा को बांदा जिला के राजापुर नामक गांव में हुआ था। यानी दोस्तों इनका जन्म सन 1532 ईस्वी में बांदा जिले के राजापुर नामक ग्राम में हुआ था दोस्तों, गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम आत्मा राम दुबे और माता का नाम हुलसी था। देखिए दोस्तों बहुत लोग बहुत विद्वान अलग-अलग मानते हैं, अलग-अलग वो लोग क्या करते हैं दोस्तों अपना दावा करते हैं, लेकिन दोस्तों जो इसमें बताया जा रहा है दोस्तों उसी को छापिएगा, क्योंकि दोस्तों मैक्सिमम दोस्तों 95% यही मानते हैं, बाकी 5% दोस्तों अपवाद हैं। तो दोस्तों आप सब यही लिखिएगा जो मैं लेकर आया हूं, ठीक है। अब दोस्तों हम आपको बता दें, आगे देखिएगा, कुछ लोग इनका जन्म स्थान एटा जिला के सोरो नामक स्थान को मानते हैं। इनके बचपन का नाम दोस्तों क्या था? राम बोला था। अब बताओ मेरे प्यारे बच्चों, अब इनका बचपन का नाम क्या था? राम बोला था, ठीक है। ये सरयू पारी ब्राह्मण थे, ठीक है। सरयू पार से जो दोस्तों ब्राह्मण आए हुए हैं बहुत जगह दोस्तों हैं, तो दोस्तों ये भी सरयू पार से आए हुए थे, बांदा जिले में थे, ठीक है, बांदा जिले में बसे हुए थे इनके माता पिता, ठीक है। अब दोस्तों देखिएगा, इनका जन्म अभुक्त मूल नक्षत्र में होने के कारण इनके पिता माता पिता ने इनको त्याग दिया। देखिए दोस्तों, ऐसा होता नहीं है, कोई माँ बाप अपने पिता को किसी भी तरह से दोस्तों कोई भी दोस्तों कंडीशन आ जाती है त्यागते नहीं है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे कहा गया है तो दोस्तों कुछ ना कुछ बात थी, ठीक है। तो दोस्तों उन्होंने क्या किया, उनके माता पिता ने उनको त्याग दिया। क्यों त्याग दिया दोस्तों? क्योंकि दोस्तों वह अभुक्त मूल नक्षत्र में पैदा हुए थे, ठीक है। अब दोस्तों हम बात करेंगे इनके गुरु स्वामी नहर नहरीदास थे, ठीक है, नहरी दास थे। इनका पालन पोषण ने उन्हीं ने किया। यानी दोस्तों आप सबको हम बता दें, इनके माता पिता पिताजी जो थे वो उनको त्याग दिए थे। अब दोस्तों इनका जो पालन पोषण किया, किया इनके गुरु ने किया, उनका नाम क्या था? गुरु स्वामी नरहरि दास, इनका पालन पोषण किया। अब दोस्तों हम आपको आगे बताएंगे, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण दोस्तों है आपका। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिएगा, कहा जाता है कि इनका जन्म के समय, जो जब दोस्तों इनका जन्म हुआ था तभी की बात किया जा रहा है, कहा जाता है कि इनके जन्म के समय ही बत्तीसों दांत मौजूद थे। यानी जब इनकी जन्म हुआ था दोस्तों तब इनका थर्टी टू यानी दोस्तों सारे के सारे दांत उगे हुए थे, जिसकी वजह से अब कहा जाता है कि ये उनके माता पिता पिताजी कहते हैं कि अभुक्त मूल नक्षत्र में होने के कारण अब इनको त्याग दिए थे, ठीक है। उनका कहना था दोस्तों उस समय के विद्वान का, इस समय के विद्वान का। तो दोस्तों अब उनके माता पिताजी ने इसी कारण बस त्यागा था कि कोई और कारण था दोस्तों, यह क्लियर नहीं है, क्योंकि दोस्तों मतभेद है विद्वानों में, ठीक है। अब देखिए दोस्तों मौजूद थे जिसके कारण त्याग दिए थे उनके माता पिताजी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिएगा, इनका विवाह रत्नावली के साथ हुआ था। मेरे प्यारे बच्चों, इनका विवाह जो हुआ था वो रत्नावली के साथ हुआ था। ये अपनी पत्नी के प्रेम में बहुत अनुरक्त रहते थे, यानी दोस्तों एकदम लीन रहते थे। समझ पा रहे हो आप सबकी तरह दोस्तों बहुत ही क्या करते थे वो दोस्तों, बहुत ही ज्यादा प्रेम में क्या थे दोस्तों, लीन रहते थे, ठीक है। आप भी बहुत दोस्तों, आप सब भी बहुत कलाकार हो, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिएगा, ये अपनी पत्नी के प्रेम में बहुत ही अनुरक्त रहते थे, लेकिन पत्नी के डांट के कारण, इनकी पत्नी जब कोई चीज अत्यधिक हो जाता है तो दोस्तों वहां पे क्या होता है, थोड़ा सा बिल्कुल कुछ ना कुछ खटपट हो जाता है। जैसे कि दोस्तों आपको हम बता दें कि दोस्तों इन्होंने अपने ससुराल में, इनकी जो पत्नी थी वो अपने मायके गई थी, अब वे ससुराल भी पहुंच गए थे, समझ पा रहे हो। तो दोस्तों ये गलत तरीका था जिसके कारण इनकी पत्नी ने इनको डांटा। अब दोस्तों देखिएगा, पत्नी के डांट के कारण इनका मन में वैराग्य उत्पन्न हो गया और ये काशी चले गए। यानी दोस्तों अपना जो उनका बांदा है दोस्तों वहां से छोड़ के दोस्तों वो कहाँ चले गए, वो चले गए काशी, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, काशी के शेष सनातन नामक विद्वान से वेद पुराणों आदि का ज्ञान प्राप्त किया। इनका जीवन काशी, अयोध्या और चित्रकूट में अधिक बीता। ध्यान दीजिएगा, इनका जीवन कहाँ कहाँ दोस्तों बीता, अयोध्या, काशी चित्रकूट में, ठीक है, अधिक बीता। अब दोस्तों हम थोड़ा सा और बात कर ले, नीचे आइएगा। अब दोस्तों इनकी रच यहाँ पे देखिएगा, इनकी मृत्यु जो हुआ है दोस्तों सन पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी के लगभग हुई। दोस्तों यह कंफर्म नहीं है दोस्तों, डेट आपका लगभग लगभग मान लिया गया है दोस्तों पंद्रह सौ तिरासी, क्योंकि दोस्तों मतभेद है। लेकिन दोस्तों आप सबको बता दूं 95 प्लस जो साइंटिस्ट यानी विद्या विद्वान है दोस्तों वो मान रहे हैं पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी। तो आप सब भी दोस्तों यही लिखिएगा, बिल्कुल एथेंटिक है, आप सब अच्छे से इसको लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, पूरा नंबर मिलेगा। राम अब दोस्तों इनकी रचनाएं देखिएगा, क्या क्या इन्होंने रचना किया था, किसका किसका क्या क्या लिखे थे। रामचरितमानस इन्हीं का है दोस्तों, गीतावली भी इन्हीं की है दोस्तों, दोहावली, कवितावली और विनय पत्रिका, यह सब इन्हीं का है मेरे प्यारे बच्चों, इन्हीं का है। तो इनकी जो रचना है दोस्तों यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। यह हमेशा पूछ लेता है कि रामचरितमानस किसकी रचना है, तो आपको पता रहेगा दोस्तों, तो आप बता सकते हैं गोस्वामी तुलसीदास जी का है। गीतावली किसकी रचना है या किसकी दोस्तों है, तो आप बताएंगे किसकी, आप बताएंगे तुलसीदास जी की, ठीक है। तो दोस्तों आपका यह रचनाएं हो गई। और दोस्तों यही आपका महत्वपूर्ण दोस्तों क्या हो गया, jivan parichay. कहिए दोस्तों, तो आप सबको बहुत तेजी के साथ एक बार और रिपीट कर देते हैं हम, बस आप लोग नजरें जमाए रखिएगा। गोस्वामी तुलसीदास जी का जन्म पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी को बांदा जिले के राजापुर नामक गांव में हुआ था। जो बांदा जिले के राजापुर नामक गांव था दोस्तों, यह राजापुर अब दोस्तों किसमें आने लगा है दोस्तों, आपके चित्रकूट जिले में आने लगा है। आप सबको जानकारी बता दें, लेकिन भी दोस्तों अभी बांदा ही लिखा जा रहा है, इसलिए आप सब यही लिखिएगा, ठीक है। इनके पिता का नाम आत्माराम दुबे और माता का नाम हुलसी था। कुछ लोग इनका जन्म स्थान एटा के सोरो नामक स्थान को मानते हैं। इनके बचपन का नाम राम बोला था। ये सरयू पहाड़ी ब्राह्मण थे। इनका जन्म अभुक्त मूल नक्षत्र में होने के कारण इनके माता पिता ने इनको त्याग दिया था। इन, इनके गुरु स्वामी नरहरिदास ने पालन, इनका पालन पोषण किया। कहा जाता है कि, ध्यान दीजिएगा, क्या कहा जाता है दोस्तों, कहा जाता है, कहा जाता है कि इनके जन्म के समय ही बत्तीसों दांत मौजूद थे। इनका विवाह स्वामी, इनका विवाह रत्नावली के साथ हुआ था। ये अपनी पत्नी के प्रेम में बहुत ही अनुरक्त रहते थे, लेकिन पत्नी के डांट के कारण इनका मन में, इनके मन में वैराग्य उत्पन्न हो गया और ये काशी चले गए। काशी के, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे दोस्तों, काशी के सनातन नामक विद्वान से वेद पुराणों का आदि, वेद पुराणों आदि का ज्ञान प्राप्त किया। इनका जीवन काशी, अयोध्या और चित्रकूट में अधिक बीता, ठीक है। इनका मृत्यु दोस्तों आप जान लीजिए पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में लगभग हुई। इनकी रचनाएं दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो कि दोस्तों हमेशा आता रहता है दोस्तों, आपके कंपटीशन में भी आता रहता है। रचना दोस्तों, रचनाएं क्या है, रामचरितमानस है, गीतावली है और दोहावली, कवितावली और दोस्तों विनय पत्रिका है। अब दोस्तों हम आपको बता दें, इसके पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, examरोड के नाम से दोस्तों, बिल्कुल फ्री वहां पे आपको डाउनलोड करने का मौका मिलेगा, कोई चार्ज नहीं है। हमारे छोटे भाई बंधु है दोस्तों, जाके वहां ज्वाइन करिए और वहां पे अच्छे से दोस्तों अपना बिल्कुल अच्छे से पीडीएफ डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ सकते हैं। हर एक दोस्तों वीडियो का पीडीएफ उस पर पड़ जाता है, ठीक है। सारे नोट्स दोस्तों आपको वहीं पे मिलता है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, कोई चार्ज नहीं है। बिल्कुल हैंड राइटिंग, हैंड रिटन दोस्तों आपका नोट्स रहता है, कोई दोस्तों चार्ज नहीं लेते हैं। बिल्कुल आप सब जाकर वहां से विजिट कर सकते हैं। सारे दोस्तों डॉक्यूमेंट दोस्तों आपको पीडीएफ मिल जाएंगे। तो आए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।